फर्दबाद के सेक्टर वारस्थित खेल वरिसर में आज दो दिवसिय मुख्यमंतरी अंतियो देव परिवार उथन मेले का शुभारम हुआ इसका उदखाटन कैबिनेट मंतरी मूलचंच शर्मा नी किया इस मौके पर उनके साथ पक्षवर विबक्ष के तमाम विधायकों के अलावा प्रशासनिक अधिकादी भी मौजूद रहे कैबिनेट मंतरी नी कहा कि इस मेले के माध्यम से एक लाख असी हजार से कम वार्शिक आये वाले लोगों और अंतिम छोट पर खड़े व्यक्तियों को लाब मिलेगा अधिकारी है उसकी सुरूगात करिए कि आदमी को रामे जिस चीज में जिसकी जूर्थ हो वे एगरी कल्चर में तो एगरी कल्चर में किसका इंट्रेस्ट है उद्धोग छेतर में उद्धोग में है आए से कम उसकी मालोग आयम एक लाख से जासे कम है उसको लोन इस सारी स्कीम जो परदेश की जो स्कीम है उसको लागू करना और अन्तिम वेक्ति जिसको जड़ता उस तक पहुँचाना यह सरकार का करतव है और इसके लिए मेले को आयोजन है हमें सभी साथी मिलके इस मेले का आयोजन रखा है और मेले में ज्यादा से ज्यादा लोग लाव उठाएं और जो लिस्ट है उसका सब को लाव मिलेगा हर चीज का जितने जितने मेलें से यह जितन कुछ जानकारी नहीं होती कि बंढ गोर्ट इंतोदे के तहट जो आकरी पंच्ति में के लिए गाम मदद के लिए집 सुभिदा कई रहा है वेपिटार ऑथा जाह से लिए उट को लोग हैै जारा है मिलारेजेंट करां सिर्षित के यहां जारा रहा है और मचली पालॉ Τालन में किसी कै causes के लिए और और कोई भी काम जो करना चाहता है उसके लिए लॉन दिया जाता है। पैसे का दूरुपयोग है। उन्होंने कहा कि लिस्ट में शामिल एक व्यक्ति को जब फोन लगाया गया तो उसने बताया कि उसकी आमदिनी एक लाख रुपया महीना है। और उसने इस योचना का लाभ लेने के लिए अपलाए ही नहीं किया था। सब्सक्राइब तो उन्होंने का जिए जोन नंबर एक एन नाइटी च्यासी का मिनका कितने आदमियों नोने का 200 कुछ आदमी है। तो मैं लिश्ट लेके आया उनके यहां से और मुझे बड़ी हरानी हुई कि मैंने पांच मिन्ट के इंदर इसका नीर चीर कर दिया यह 255 आदमियों की लिश्ट है। इसमें से 57 आदमी तो वो निकले जो एन नाइटी च्यासी के नहीं है। उसमें से एक हमारे अपना घर सोसाइटी है। बड़ा रिचेरिया हमारी विदान सबाता। वहां का एक आदमी का नाम था मैंने का जिसको जरा फोन मिलाना। क्योंकि एक गरीब व्यक्ति खड़े थे विकलांग भी हैं। उनका नाम नहीं है इस लिस्ट में। उसको फोन मिलाया वो कहता जी मेरी तो एक लाग रुबे महीने की इंकम है। और पता नहीं मैंने ना एपलाई किया मेरा नाम किस ने डाल दिया। मैंने विधान सवा में भी इसको लेके प्रशन उठाया था। खास तोड़ से यह मैंने बात कही थी कि यह जो आप परिवार पैचान पत्र नहीं बना रहे हैं। और इसके अंदर एवाई का डाटा रख रहे हैं। जबकि एवाई का डाटा आल्रेडी हमारे पास है। वाजपई जी की सरकार के समय यह प्रुजेक्ट आया था। उसके साफ से राशनकार बट रहा है। आपको इसको नहीं की जुरूत क्या है। उसके बाद किसी भी सरकारी अपनिकारी ने यह सरकारी अमले ने जो तंता स्की खुन पसीने की कमाई से तंखा ले रहा है। उसने इतनी जरुत भी नहीं समझी। कम से कम 20 मकानों के एड्रेस हमारी पूरानी प्रेस कलोनी के हैं। जो कि सब को पता है कि प्रेस कलोनी आज बंदो चुकी है वो क्वाटर सरेंडर हो चुके हैं ना वहां कोई रहता है ना वहां बिजली का कनेक्शन है उनके नाम भी फरजी डाल दिये गए हैं इसके अंदर योग्य लोगों को इंकलूड ही नहीं किया सिरफ सिफार्जियों को इंकलूड कर लिया इसके अंदर आप देखोना मेले के अंदर जितने लोग आएं ज्यादा तर से आप पूछना जो यहां भटक रहे हैं वह वास्तव में करी में उनका नाम ही नहीं लिस्ट के इंदर सिरफ खाना पूर्ति करी है हालां कि एक सरकारी अफसर ने मुझे बता विपक्ष के तमाम विधाये का एक मंच पर तो जरूर आए लेकिन यहां पर फी आरो प्रत्यारोपो का दौर जारी रहा अब देखने वाली बात होगी कि कॉंग्रेस विधाये का नीरज शर्मा के इन आरोपो का भाजपा क्या जबाब देती है पंजाब के स्टीवी के लि झाल